हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक न्यू टॉपिक लेकर आया हूं जिसका नाम है प्रोपोर्शन ऑफ कंक्रीट मिक्स। दोस्तों सबसे ज़्यादा इंटरव्यू में इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये आपको आता है मतलब आपका इंटरव्यू क्लियर। आइए देखते हैं क्या है प्रोपोर्शन ऑफ कंक्रीट मिक्स। इससे पहले आप लेटेस्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें मेरा चैनल जिसका नाम है Fieldwork Expert. देखिए दोस्तों, the process of relative proportion of cement, sand, aggregate and water so as to obtain a concrete of desired quality is known as proportion of concrete. Clear दोस्तों, सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और वाटर, इन चारों का मिक्स ही कंक्रीट मिक्स कहलाता है। क्लियर दोस्तों, अब बात करते हैं प्रोपोर्शन क्या होता है। To obtain a concrete of desired quality मतलब आपकी इच्छा है twenty newton per M M square concrete strength की, इसके लिए जो रेशियो निकल कर आएगा सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और वाटर का, वही प्रोपोर्शन होगा। क्लियर दोस्तों, जैसे एम फिफ्टीन के लिए one is to two is to four होता है। क्लियर दोस्तों, ये फॉर्मूला आप याद रखिएगा, इससे आपके सारे रेशियो निकल आएंगे, one is to N is to two N. Clear दोस्तों, आपको याद नहीं करना पड़ेगा किसी भी ग्रेड का रेशियो। अब बात करते हैं M five, M ten, M fifteen, इनके लिए क्या रेशियो होता है। देखिए दोस्तों, एम फाइव ये क्या होता है, M five, M seven point five, M ten, ये ग्रेड ऑफ कंक्रीट होते हैं। इस, <coughs> इसको मैं डिटेल में बता चुका हूँ इससे पहले वाली वीडियो में आपको। एम का मतलब क्या होता है, फाइव का मतलब क्या होता है। दोस्तों देखिए, आज अपन बात कर रहे हैं प्रोपोर्शन ऑफ कंक्रीट की। एम फाइव का प्रोपोर्शन क्या हुआ दोस्तों, देखिए one part of cement, five part of sand, ten part of aggregate. Clear दोस्तों, ये तीनों एक ही यूनिट में होना चाहिए। यूनिट में मतलब आप किसी बॉक्स में ले सकते हैं या किसी तस्सल में ले सकते हैं। क्लियर दोस्तों, एम सेवन पॉइंट फाइव का क्या रेशियो होगा, one part of cement, four part of sand, eight part of aggregate. Clear दोस्तों, एम टेन का क्या रेशियो होगा, one is to three is to six. Clear दोस्तों, अब M fifteen, M twenty, M twenty five, इन तीनों में से एक क्वेश्चन बनता है इंटरव्यू में, इसलिए इसे ध्यान से देखिएगा। एम फिफ्टीन का क्या रेशियो होता है, one part of cement, two part of sand, four part of aggregate. Clear दोस्तों, एम ट्वेंटी का क्या रेशियो होता है, वन पार्ट ऑफ सीमेंट और one point five part of sand, three part of aggregate. ये सारे देखो फॉर्मूले से ही बनने हैं, one is to N is to two N, three into two six. Clear दोस्तों, two into two four. Clear दोस्तों, one point five into two three. Clear दोस्तों, ये सारे उसी फॉर्मूले से बनने हैं जो आपको मैंने पहले बताया था, one is to N is to two N. Plus अब इन जनरल वे में अपन इन्हें कैसे बोलते हैं, one is to five is to ten, one part of cement, five part of sand, ten part of aggregate. Clear दोस्तों। One is to three to six का मतलब क्या है, वन पार्ट ऑफ सीमेंट है, थ्री पार्ट ऑफ सैंड है, सिक्स पार्ट ऑफ एग्रीगेट है। कंफ्यूज नहीं होना है कि ये एग्रीगेट है या सैंड है, तो आपको पता है फर्स्ट सीमेंट होता है, सेकंड सैंड होता है, थर्ड एग्रीगेट होता है। क्लियर दोस्तों। एम ट्वेंटी फाइव से ऊपर डिजाइन मिक्स होता है दोस्तों, एम ट्वेंटी तक अपना नॉमिनल मिक्स होता है, फिर भी हमें एम ट्वेंटी फाइव का रेशियो पता है one is to one is to two होता है। क्लियर दोस्तों। ज़्यादातर इसी का रेशियो किया जाता है मास कंक्रीट में, हैवी स्ट्रक्चर में। आइए दोस्तों अब जानते हैं इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। ये दोस्तों डिजाइनेशन है ग्रेड का, M five, M seven point five, M ten, M fifteen, M twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, eighty तक है दोस्तों। क्लियर। इसमें बात करेंगे अपन water cement ratio कैसे निकालते हैं, क्या होता है water cement ratio concrete के लिए। आपको सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट इन तीनों का पता पड़ गया, वाटर का पता नहीं पड़ा अभी तक। एम फाइव का रेशियो है ये mix proportion one is to five is to ten. Clear दोस्तों। ये कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है इन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में। जैसे मैंने अभी आपको बताया था, आपको twenty newton per M M square strength चाहिए, इसके लिए आप कौन सा मिक्स यूज करेंगे, एम ट्वेंटी। फिफ्टीन चाहिए तो एम फिफ्टीन। क्लियर दोस्तों। जैसी आपकी स्ट्रेंथ की डिजायर हो उसी के अकॉर्डिंग आप ग्रेड यूज करेंगे दोस्तों। M five, M seven point five ये आता है लीन मिक्स में, ये grade of concrete के ग्रुप होते हैं। ये एम फाइव से एम सेवन पॉइंट फाइव तक आता है लीन मिक्स में। एम टेन से एम ट्वेंटी तक आता है ordinary concrete. M twenty five से एम फिफ्टी फाइव तक आता है स्टैंडर्ड कंक्रीट में। एम सिक्सटी से एम एट्टी तक आता है हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट में दोस्तों। क्लियर दोस्तों, ये आपका सारा क्लियर हो चुका है। अब water cement ratio क्या होता है दोस्तों? Water cement ratio vary from zero point four to zero point seven depend upon the exposure condition. मतलब ये आपके मौसम पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है कि वाटर सीमेंट क्या हो। जनरली water cement ratio लेते हैं दोस्तों जीरो पॉइंट फोर फाइव से जीरो पॉइंट फाइव जीरो। ये आप अब डिपेंड करेगा क्या water cement ratio, mild condition है आपकी, मॉडरेट कंडीशन है, severe, very severe, extreme condition है, किस कंडीशन में आपका कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है उस पर डिपेंड करता है। ज़्यादातर दोस्तों zero point four five, zero point five zero water cement ratio का यूज किया जाता है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए धन्यवाद।